Exercise 4.2 NCERT class 10 first question है find the root of the following quadratic equation by factorization. हमें factorisation की हेल्प से Quadratic Equation जो नीचे दे रखी हैं इनके रूट से यानी कि एक्स की वैल्यू निकालनी है। Quadratic Equation का मतलब क्या होता है, जिसके अंदर एक्स की बड़े से बड़ी पावर टू हो। किसी Quadratic Equation के फैक्टर कैसे करते हैं और फिर उससे रूट कैसे निकालते हैं, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, उसमें मैंने बिल्कुल डिटेल में करवा रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप पहले उसको देख लीजिए अगर आपको factorisation के बारे में नहीं पता है तो। अगर आपको पता है तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन अच्छे से कर लोगे। मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बता देती हूँ। हमारे पास जो कोई भी इक्वेशन होती है ना, ये उसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, जिसके साथ एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई हो वो ए कहलाएगा, जिसके साथ एक्स की मल्टीप्लाई होगी वो बी होगा, जिसके साथ ना एक्स होगा ना एक्स स्क्वायर यानी कि कॉन्स्टेंट है। जैसे यहाँ पे हमारे पास टेन है वो हो जाएगा सी। हम सबसे पहले ए की मल्टीप्लाई सी से करेंगे, जो भी हमारा आंसर आएगा उसके हम दो ऐसे अलग अलग टुकड़े करेंगे, फैक्टर कर देंगे जो इस बी के इक्वल होगा, चाहे प्लस का है तो प्लस का, माइनस का है तो माइनस का। उसके बाद ये फैक्टर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे हमारे पास आ गया एक्स माइनस टेन और एक्स प्लस में थ्री। अब यहाँ पे जीरो के इक्वल है तो हम इसके इक्वल में भी जीरो रख देंगे। अब ये जीरो कब आएगा, जब तो या तो ये वाला पार्ट जीरो हो या फिर ये वाला पार्ट जीरो हो। X minus ten is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास दस आ जाएगी। इस तरह से हम x की वैल्यू निकाल लेंगे factorisation की हेल्प से। फर्स्ट पार्ट है x square minus three x minus का टेन, तो हम सबसे पहले ए की मल्टीप्लाई सी से करते हैं। अब यहाँ एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई में वन है तो हम वन की मल्टीप्लाई माइनस टेन से करेंगे तो माइनस का टेन आ जाएगा। अब हमें माइनस टेन के ऐसे फैक्टर यानी कि टुकड़े करने हैं जिनका प्लस या माइनस माइनस थ्री के इक्वल आ जाए। हम माइनस टेन के क्या क्या फैक्टर कर सकते हैं, माइनस को हम बाद में देखेंगे, पहले हम टेन के फैक्टर क्या कर सकते हैं। हम इसको लिख सकते हैं टेन मल्टीप्लाई वन, हम इसको लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई फाइव। टेन में से वन को प्लस या माइनस करेंगे तो थ्री तो आएगा नहीं, लेकिन यहाँ पे आ सकता है। अगर मैं फाइव में से टू को माइनस करूँ तो ये हमारे पास थ्री आ जाएगा, लेकिन हमें ज़रूरत है माइनस थ्री की। तो हम फाइव और टू के सिंबल डिसाइड करते हैं कि हम कौन सा प्लस का लेंगे और कौन सा माइनस का लेंगे। मेरे पास ऑप्शन है या तो मैं दोनों प्लस के ले लूँ, मेरे पास मल्टीप्लाई माइनस टेन आना चाहिए और प्लस या माइनस माइनस थ्री आना चाहिए, ये दोनों ही मिलने चाहिए। ये नहीं है कि अगर एक मिल गया तो काम चल जाएगा। अगर मैंने दोनों प्लस के ले लिए तो प्लस का सेवन आ जाएगा, तो ये ऑप्शन तो नहीं है हमारे पास, हमें माइनस थ्री चाहिए। अगर मैं दोनों ही माइनस के ले लूँ तो उस टाइम पे ये माइनस सेवन हो जाएगा, हम ये भी नहीं ले सकते। अगर मैं एक प्लस का और एक माइनस का ले लूँ तो फाइव में से टू को माइनस किया थ्री आ गया, लेकिन हमें थ्री चाहिए माइनस का, यहाँ पे है प्लस का, हम नहीं ले सकते इसे भी। अगर हम माइनस का फाइव ले लें और प्लस का टू ले लें तो ये आ जाएगा माइनस का थ्री, क्योंकि निशान हमेशा बड़े का आता है। अब हम यहाँ पे माइनस थ्री की जगह पे लिख सकते हैं माइनस फाइव प्लस में टू, और इन दोनों की मल्टीप्लाई भी माइनस टेन के इक्वल आ रही है। हम अपनी तरफ से कुछ भी प्लस माइनस नहीं कर सकते, हम सिर्फ और सिर्फ रूप बदल सकते हैं किसी का। जैसे मेरे पास अगर टेन है तो मैं इस टेन को लिख सकती हूँ फाइव प्लस फाइव, मैं इसको लिख सकती हूँ सिक्स प्लस फोर, मैं इसको लिख सकती हूँ सेवन प्लस थ्री है तो ये अब भी टेन ही, मैंने बस इसका रूप बदल दिया। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर है, है तो ये अब भी माइनस का थ्री एक्स, बस हमने इसका रूप बदल कर इसको माइनस का फाइव एक्स और प्लस का टू एक्स बदल दिया। अब हम इसको दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर लेंगे, एक हिस्सा ये हो जाएगा, एक हिस्सा ये हो जाएगा। हम देखेंगे क्या इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, इसको ठीक कर लीजिएगा।
अब एक्स स्क्वेयर और फाइव एक्स में से क्या कॉमन आ रहा है? कॉमन मतलब जो एक जैसा है। एक्स स्क्वेयर का मतलब होता है कि एक्स की मल्टीप्लाई दो बार हुई है। एक्स यहाँ पे भी है, एक्स यहाँ पे भी है, आप बाहर कॉमन ले लीजिए। यहाँ पे एक एक्स बाहर लेने की वजह से अंदर बच गया एक एक्स, बीच में माइनस का निशान है तो माइनस का निशान आ जाएगा। यहाँ पे फाइव है तो फाइव। इस तरह से अगर हम एक्स बाहर ले लेते हैं तो अंदर बच जाता है हमारे पास एक्स माइनस फाइव। फिर प्लस का निशान है तो प्लस का निशान, वो तो डिपेंड करता है कि हम यहाँ से कॉमन क्या ले रहे हैं। यहाँ पे माइनस भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे प्लस है तो हमें प्लस ही लेना पड़ेगा। उसके लिए आप एक बात का ध्यान रख सकते हैं, अगर यहाँ पे एक्स माइनस फाइव आ रहा है ना तो यहाँ पे भी एक्स माइनस फाइव ही आना चाहिए। अगर किसी वजह से यहाँ पे फाइव माइनस एक्स आ रहा है तो हम इसका निशान बदल देंगे, यानी कि हम माइनस बाहर कॉमन ले लेंगे। जब भी माइनस बाहर कॉमन आएगा ना तो अंदर वालों के निशान बदल जाएंगे। तो ये डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर। जब आप आगे के सारे क्वेश्चन करोगे तो आपको धीरे धीरे सारी बातें समझ आ जाएंगी। अब हम इस पार्ट को सोल्व करते हैं। ये हमारे पास है टू एक्स माइनस का टेन। अगर मैं टू एक्स के टुकड़े करूँ तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई में एक्स। अगर मैं टेन के टुकड़े करूँ तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई फाइव। टू इसमें भी है, टू इसमें भी है, तो बाहर कॉमन आ जाएगा। अंदर यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास एक्स, फाइव यहाँ पे बच गया। अब आप ये मत सोचना कि टेन में से अगर टू कॉमन आ जाएगा तो एट बचेगा। यहाँ पे एट नहीं फाइव बचेगा, क्योंकि कॉमन हमेशा मल्टीप्लाई से आता है। ये बहुत ही बेसिक सी बातें होती है, लेकिन बहुत सारे बच्चे इनमें गलती कर देते हैं। अब यहाँ हमने टू बाहर ले लिया तो अंदर बच गया एक्स माइनस फाइव। अब ये दो हिस्सों के अंदर बट गया पूरे का पूरा क्वेश्चन, एक तो ये वाला पार्ट और एक ये वाला पार्ट। एक्स माइनस फाइव इसके अंदर भी है और एक्स माइनस फाइव इसके अंदर भी है। अगर हम एक्स माइनस फाइव को ही बाहर कॉमन ले ले पूरे को ही, तो यहाँ पे बच जाएगा एक्स, उस एक्स को हम यहाँ पे लिख देंगे। बीच में प्लस का निशान है तो बीच में प्लस का निशान आ जाएगा। यहाँ बच गया हमारे पास टू, तो ये टू बाद में आ जाएगा। तो ये हमारे आ जाएंगे फैक्टर यानी कि गुणनखंड। अगर आपको सिर्फ फैक्टर यानी गुणनखंड निकालने के लिए बोल रखा तो आपका क्वेश्चन यहाँ तक खत्म हो चुका है, लेकिन इसने साथ में बोल रखा है रूट्स, यानी कि उसके हल भी हमें निकालने हैं, एक्स का मान निकालना है। तो अब ये जीरो के बराबर है। सीधी सी बात है, जीरो कब आएगा? जब या तो ये वाला हिस्सा जीरो हो या फिर ये वाला हिस्सा जीरो हो। जैसे मैं कह रही हूँ कि मेरे पास एक्स और वाई है और वो ज़ीरो के बराबर है, तो अब यहाँ पे ज़ीरो कब आएगा? एक्स की जगह पे चाहे पचास हो, अगर उसकी गुना मैं ज़ीरो से कर दूंगी तो वो सारा ही ज़ीरो हो जाएगा। तो दोनों की मल्टीप्लाई ज़ीरो कब आएगी? जब या तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो या फिर वाई की वैल्यू ज़ीरो हो। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर है, या तो ये वाला हिस्सा ज़ीरो है या फिर ये वाला हिस्सा ज़ीरो है। हम एक बार तो इसको ज़ीरो के इक्वल रख देंगे, ये आ जाएगा हमारे पास एक्स प्लस में two is equal to zero. ये टू दूसरी तरफ जाकर माइनस का हो जाएगा, यानी अगर मैं एक्स की जगह पे माइनस का टू रख दूँ तो प्लस का टू माइनस का टू, ये हो जाएगा ज़ीरो। ज़ीरो की से मल्टीप्लाई करेंगे, ज़ीरो की मल्टीप्लाई आप किसी से भी कर दो सारा ही ज़ीरो हो जाता है। अब हम इस पार्ट को ज़ीरो के इक्वल रखेंगे तो x minus five is equal to zero, five दूसरी तरफ जाएगा, x is equal to five हो जाएगा। यानी अगर मैं एक्स की जगह पे फाइव रख दूँ तो five minus five is equal to zero. Root से यानी कि हल का मतलब भी क्या होता है कि एक ऐसी वैल्यू जो पूरी ही इक्वेशन को ज़ीरो बना दे। हमारे पास जो इक्वेशन है ना, अगर आप इसके अंदर जो भी हमारी एक्स की दो वैल्यू आई है वो दोनों रख दोगे ना तो ये पूरी ही इक्वेशन ज़ीरो आ जाएगी। सेकंड पार्ट है two x square plus x minus six, तो टू की मल्टीप्लाई हम सबसे पहले सिक्स के साथ कर देंगे, ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। अब हमें ट्वेल्व के ऐसे टुकड़े करने जिनका प्लस या माइनस वन हो जाए, तो हम ट्वेल्व को किस किस तरह से फैक्टर कर सकते हैं इसके ट्वेल्व के। हम इसको लिख सकते हैं ट्वेल्व मल्टीप्लाई वन, या फिर हम इसको लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई सिक्स, या थ्री मल्टीप्लाई फोर। अब इससे तो किसी भी तरह से वन आएगा नहीं, ट्वेल्व में वन को ऐड करेंगे तो हमारे पास थर्टीन आ जाएगा, ट्वेल्व में से वन को माइनस करेंगे इलेवन आ जाएगा, लेकिन वन नहीं आएगा, तो ये तो कैंसिल हो गया हमारा। टू और सिक्स से भी सोल्यूशन नहीं होगा तो हम ये भी नहीं ले सकते। थ्री और फोर से सोल्यूशन हो सकता है, अगर मैं फोर में से थ्री को माइनस कर दूँ तो ये आ जाएगा हमारे पास वन, और जब हम फोर की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे ना तो ये माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा, क्योंकि जब हमने ए की मल्टीप्लाई सी से की तो वो माइनस ट्वेल्व था, ये हमारे पास प्लस का टू है, ये माइनस का सिक्स है, तो इसकी मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व आ जाएगी। तो अब हम एक्स की जगह पे फोर एक्स माइनस का थ्री एक्स लिख सकते हैं। फोर एक्स में से थ्री एक्स को माइनस किया, ये आ गया हमारे पास एक्स। इस तरह से हमने इसका रूप बदल दिया। अब वैसे ही सेम करेंगे, इसको टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर लेंगे। जब हम इन दोनों में से कॉमन देखेंगे तो टू एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं two multiply x multiply x, four x को लिख सकते हैं two multiply two multiply x. अब जब शुरू के क्वेश्चन करो तो उस टाइम आप थोड़ा सा खोल कर लिख लेना, फिर उसके बाद आपको धीरे धीरे अपने आप समझ में आना शुरू हो जाएगा। अब टू इसके अंदर भी है, टू इसके अंदर भी है, एक्स इसके अंदर भी है, एक्स इसके अंदर भी है यहाँ पे, तो ये बन जाएगा बाहर कॉमन हमारे पास टू एक्स, अंदर यहाँ पे एक्स बच जाएगा, ये आ गया एक्स, यहाँ पे बच जाएगा टू, तो ये आ जाएगा प्लस का टू, क्योंकि बीच में प्लस का निशान है। उसके बाद अगले पार्ट के अंदर हमारे पास है माइनस का थ्री एक्स और माइनस का सिक्स। माइनस थ्री एक्स को हम करेंगे तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स हो जाएगा, और जब हम माइनस टू को सोल्व करेंगे तो ये माइनस का टू मल्टीप्लाई में माइनस थ्री हो जाएगा। अब हमें तो एक्स प्लस टू यहाँ पे है तो यहाँ भी प्लस का ही बनाना पड़ेगा। अब ये दोनों प्लस के तब बनेंगे जब हम माइनस को बाहर कॉमन ले लेंगे। हम इन दोनों में से माइनस थ्री को बाहर कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा हमारे पास एक्स प्लस में टू, क्योंकि बाहर माइनस कॉमन लेने से अंदर वालों के निशान बदल जाते हैं। तो हमारे फैक्टर हो गए टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस में टू। हम एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे। जब हम एक्स प्लस टू को जीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। जब हम टू एक्स माइनस थ्री को जीरो के इक्वल रखेंगे तो ये थ्री दूसरी तरफ जाकर प्लस का हो जाएगा, ये टू मल्टीप्लाई में है, इस तरफ आकर डिवाइड का हो जाएगा, तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी three by two. Third part है under root two x square plus seven x plus five under root two. ये आपको देखने में कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा होगा कि बहुत ही मुश्किल सवाल है, लेकिन हमें बिल्कुल वही करना है। ए की मल्टीप्लाई सी से करनी है। फाइव अंडर रूट टू की मल्टीप्लाई जब हम अंडर रूट टू यानी वर्गमूल दो से करेंगे तो ये फाइव तो ऐसे का ऐसा रह जाएगा। अंडर रूट टू की मल्टीप्लाई जब अंडर रूट टू से होगी ना तो ये आ जाएगा हमारे पास अकेला टू। इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, आप उसमें देख सकते हैं कि जब हम अंडर रूट टू की मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से ही करते हैं तो वो टू क्यों आता है। मैं आपको थोड़ा सा बता भी देती हूँ। जब हम बिल्कुल एक जैसे दो की मल्टीप्लाई आपस में करते हैं तो उसका स्क्वायर हो जाता है। जैसे अगर मैं एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से कर दूँ तो वो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे ही सेम यहाँ पे है, ये हो जाएगा अंडर रूट टू का होल स्क्वायर। जब कोई किसी का अंडर रूट यानी वर्गमूल होता है ना तो इसका मतलब उसकी पावर यानी शक्ति होती है एक बटे दो। यहाँ पे दो से दो कट जाएगा क्योंकि दोनों पावर एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो इस तरह हमारे पास यहाँ आंसर आ जाएगा एक्स। अगर आपको डिटेल में करना है तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हमारे पास ए और सी की मल्टीप्लाई आ गई टेन। हमें टेन के ऐसे टुकड़े करने हैं जिनका प्लस या माइनस सेवन आ जाए, तो हम फाइव मल्टीप्लाई टू कर सकते हैं। फाइव में टू को ऐड करेंगे सेवन आ जाएगा, फाइव के टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आ जाएगा। अब सेवन एक्स को हम खोलकर लिख सकते हैं फाइव एक्स प्लस में टू एक्स। तो वही काम हमें करना है, हम पहले दो पार्ट्स को अलग ले लेंगे और इन दोनों को अलग ले लेंगे।
अब इन दोनों में से अगर हम देखें तो कुछ भी कॉमन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक्स कॉमन है, तो हम एक्स को बाहर कॉमन ले लेंगे। अंदर बच जाएगा हमारे पास अंडर रूट टू ऐसे का ऐसा, प्लस का निशान है तो प्लस और फाइव। अब यहाँ थोड़ा सा आपको सोल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे हमारे पास है टू एक्स, अगर हम इसको खोल कर लिखें तो ये हो जाएगा हमारे पास under root two multiply under root two multiply x. अब ये दोनों कहाँ से आए, मैंने आपको अभी अभी बताया है कि जब हम अंडर रूट टू यानी वर्गमूल दो के गुना वर्गमूल दो से ही करते हैं तो ये हमारे पास टू के इक्वल होता है। अगर हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करके टू के इक्वल लिख सकते हैं तो क्या हम दो को अलग अलग तरीके से खोलकर नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक और एग्जाम्पल से बताऊँ, अगर हम x मल्टीप्लाई x को एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर को भी तो हम x मल्टीप्लाई x लिख सकते हैं ना, वही काम बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पे है। अगर अंडर रूट टू की मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से होकर टू बन रहा है तो हम टू को भी इस तरह से लिख देंगे। तो ये हमारे पास आ जाएगा अंडर रूट टू यानी वर्गमूल दो गुना में वर्गमूल दो और साथ में है एक्स, प्लस है तो प्लस है, फाइव भी ऐसे का ऐसा, साथ में अंडर रूट टू। अब आप ही बता दीजिए इसके अंदर से क्या कॉमन आ रहा है, अंडर रूट टू इसमें भी है, अंडर रूट टू इसमें भी है, हम अंडर रूट टू को बाहर ले लेंगे वर्गमूल दो को। यहाँ पे हमारे पास बच जाएगा under root two x plus में फाइव। इस तरह से ये दो फैक्टर हमारे पास आ गए। अब हम एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, हमारे पास आएगा x plus under root two is equal to zero. ये जब दूसरी तरफ जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, x is equal to minus under root two. फिर हम इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, ये दूसरी तरफ जाकर माइनस का फाइव हो जाएगा। हमें एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम एक्स को छोड़कर बाकी दूसरी तरफ ले जाएंगे, minus five upon under root two, ये हमारे पास एक्स की वैल्यू हो जाएगी। फोर्थ पार्ट है two x square minus x plus one by eight. हम इसको सोल्व करने के लिए थोड़ा सा एक दो स्टेप इसको सोल्व करेंगे। जीरो के इक्वल तो ये वैसे ही होगा क्योंकि जब किसी के रूट यानी हल निकलेंगे तो वो जीरो के इक्वल रख के ही निकलेंगे। हम यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं, इसका एलसीएम आ जाएगा एट, एट को वन से डिवाइड किया एट आ गया, उस एट के टू से मल्टीप्लाई की तो ये आ गया हमारे पास सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, माइनस है तो माइनस है, एट को वन से डिवाइड किया एट आ गया, उस एट की एक्स से मल्टीप्लाई की तो ये हमारे पास यहाँ आ गया माइनस का एट एक्स, बीच में प्लस है तो ये प्लस है, एट को एट से डिवाइड किया तो वन आ गया, वन की वन से मल्टीप्लाई की तो ये हमारे पास वन ही आ जाएगा, तो प्लस का one is equal to zero. अब ये जो एट है ना ये इस तरफ डिवाइड में है, दूसरी तरफ जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा। अब जीरो की मल्टीप्लाई किसी से भी कर दीजिए वो सारा ही जीरो हो जाता है। ये जो एट हमारे पास है ना इसको हम अभी के अभी ऊपर ले जाकर मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, हमें पहले उसका एलसीएम लेकर उसको पूरे के नीचे लेकर आना पड़ेगा, तभी हम उसको दूसरी तरफ मल्टीप्लाई में ले जा सकते हैं। आप इस तरह से कर सकते हो कि ये जो वन बाई एट है ये पूरे का पूरा दूसरी तरफ चला जाएगा और ये माइनस का वन बाई एट बन जाएगा। तो इन छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। अब हमने इस इक्वेशन को इस फॉर्म के अंदर बदल लिया, अब हमें ये सोल्व करनी है। तो सबसे पहले हम ए की मल्टीप्लाई सी से करेंगे, हमारे पास आ जाएगा सिक्सटीन। अब हमें सिक्सटीन के ऐसे फैक्टर या टुकड़े करने हैं जिनका प्लस या माइनस एट के इक्वल आ जाए।
अगर हम फोर की मल्टीप्लाई फोर से कर दें तो सिक्सटीन आएगा, अगर हम फोर के अंदर फोर को ऐड कर दें तो एट आ जाएगा। तो हमारे फैक्टर हो गए फोर और फोर। अब हम प्लस माइनस भी देख लेते हैं, अगर दोनों ही प्लस के ले लेना तो मल्टीप्लाई तो प्लस की आ जाएगी, क्योंकि हमें मल्टीप्लाई प्लस का सिक्सटीन चाहिए है, लेकिन यहाँ पे हमें डिवाइड की ज़रूरत है तो वो आएगा नहीं, इसलिए हमें दोनों ही माइनस के लेने पड़ेंगे। माइनस फोर में माइनस फोर को ऐड किया तो माइनस का एट आ गया, माइनस फोर की मल्टीप्लाई माइनस फोर से की तो प्लस का सिक्सटीन आ गया। हम माइनस एट एक्स को इस तरह से खोल कर लिख देंगे। अब हम पहले दो में से कॉमन ले लेंगे जितना भी आता है। सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं four multiply four multiply x multiply x, क्योंकि यहाँ पे एक्स का स्क्वायर है। इसको हम लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई एक्स, फोर इसमें भी है, फोर इसमें भी है, एक्स इसमें भी है, एक्स इसमें भी है, तो बाहर कॉमन आ जाएगा फोर एक्स। फोर एक्स बाहर कॉमन लेने के बाद अंदर बच गया फोर एक्स ही, और यहाँ तो दोनों ही बाहर आ गए ना, अंदर कुछ नहीं बचा, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं फोर एक्स माइनस का वन। अब इन दोनों के अंदर देखते हैं, इन दोनों में तो कुछ भी कॉमन नहीं है, जिसके अंदर कुछ भी कॉमन नहीं हो तो इसका मतलब दोनों के अंदर वन कॉमन होता है। निशान भी आपको देखने पड़ेंगे, ये फोर एक्स प्लस का है, ये फोर एक्स माइनस का है, तो यहाँ पे भी हमें प्लस का बनाना पड़ेगा, यहाँ हमें वन माइनस का बनाना पड़ेगा। दोनों के ही निशान बदलने हैं तो हम बाहर माइनस का वन कॉमन ले लेंगे, अंदर वालों के निशान बदल जाएंगे। फोर एक्स माइनस वन, अब फोर एक्स माइनस वन इसमें भी है, फोर एक्स माइनस वन इसमें भी है, तो हम बाहर ले लेंगे फोर एक्स माइनस वन। अब इस जगह पे बच गया सिर्फ फोर एक्स, बीच में माइनस का निशान है तो ये माइनस का माइनस आ जाएगा, यहाँ पे बच गया माइनस का one, four x minus one, four x minus one, ये हमारे फैक्टर आ गए। हम इन दोनों को जीरो के इक्वल रखेंगे तो ये वन दूसरी तरफ जाकर प्लस का हो जाएगा और ये फोर दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा। हमारे पास एक्स की वैल्यू दोनों जगह पे ही one by four, one by four आ जाएंगी। अब आप सोचोगे कि दो आंसर सेम है तो हम इसको एक ही लिख देते हैं, हमें दो को लिखने की क्या ज़रूरत है। जितनी भी एक्स की पावर होती है ना उसके उतने रूट निकलते हैं। अगर एक्स की पावर एक है तो एक ही रूट यानी हल निकलेगा, अगर एक्स की पावर टू है तो टू रूट यानी कि दो हल निकलेंगे। एक्स की दो ऐसी वैल्यू होंगी जिनको एक्स की जगह पे रखने से पूरा ही आंसर जीरो आ जाएगा। अगर एक्स की पावर क्यूब है तो यहाँ पे तीन हल निकलेंगे। फिफ्थ पार्ट है hundred x square minus twenty x plus one, हमें वही काम करना है, एक ही मल्टीप्लाई सी के साथ करनी है, ये आ जाएगा हंड्रेड। अब हंड्रेड के हमें ऐसे फैक्टर करने जिनका प्लस या माइनस ट्वेंटी के इक्वल आ जाए। अब की बार ये बड़ा फैक्टर है तो इस तरह के जब भी आपको सोल्व करने पड़े तो उसके लिए आप पहले ना इसके छोटे छोटे टुकड़े बना लीजिएगा। जैसे हम हंड्रेड को अगर ऐसे इस तरह से डिवाइड करें तो ये आ जाएगा फिफ्टी, फिर से डिवाइड करें तो ट्वेंटी फाइव, फिर से डिवाइड करें तो फाइव आ जाएगा, क्योंकि अभी किसी और से डिवाइड होगा नहीं। अब हम इनमें से जोड़े बना बना कर देख लेंगे कि क्या ऐसा मल्टीप्लाई तो हंड्रेड के इक्वल आएगी आएगी, बस हम प्लस माइनस करके देख लेंगे कि क्या ऐसा निकालें जिससे हमारे पास माइनस का बीस आ जाए। फाइव की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो टेन आएगा, फाइव की मल्टीप्लाई इस टू से करेंगे तो भी टेन आएगा। तो अगर हम टेन में टेन को ऐड करेंगे ट्वेंटी हो जाएगा, टेन की मल्टीप्लाई टेन से करेंगे तो हंड्रेड हो जाएगा। इस तरह से हम माइनस ट्वेंटी की जगह पे minus ten x minus ten x लिख सकते हैं। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आएगा, हम हंड्रेड को लिख सकते हैं टेन मल्टीप्लाई टेन, तो यहाँ पे बाहर कॉमन आ गया टेन दोनों में से, एक्स यहाँ पे भी है, एक एक्स यहाँ पे भी है, बाहर कॉमन आ गया एक एक्स।
इस जगह पे हमारे पास दो टेन थे तो उनमें से एक टेन बाहर ले लिया, दूसरा टेन यहाँ पे आ गया। दो एक्स थे, एक एक्स को बाहर ले लिया, दूसरा एक्स यहाँ पे आ गया। इसमें माइनस का निशान है तो माइनस है। अब यहाँ तो टेन एक्स अकेला ही है और उस टेन एक्स को ही हमने बाहर ले लिया तो अंदर कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं बचा का मतलब है वन। तो इस तरह से ये हमारे पास हो जाएगा टेन एक्स माइनस वन। फिर हम आगे देखते हैं, अब इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है तो वन कॉमन आएगा। फिर निशान देखेंगे, इसका और इसका बिल्कुल एक जैसा निशान होना चाहिए, सब कुछ बिल्कुल एक जैसा होना चाहिए। यहाँ पे माइनस का टेन है, यहाँ पे प्लस का टेन है, तो हमें इस माइनस टेन को प्लस का बनाना पड़ेगा। ये प्लस का कब बनेगा? जब बाहर माइनस कॉमन के अंदर आएगा। तो यहाँ पे बच गया प्लस का टेन एक्स, यहाँ पे हो गया माइनस, क्योंकि बाहर माइनस दोनों के ही निशान बदल देगा। ये हमारे पास टेन एक्स माइनस वन हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे टेन एक्स ये ऐसे का ऐसा, ये माइनस वन बिल्कुल ऐसे का ऐसा। इस तरह से ये हमारे दो फैक्टर बन गए। अब हम इन दोनों को जीरो के इक्वल रख के एक्स की वैल्यू भी निकाल लेंगे। ये माइनस का वन है, दूसरी तरफ जाकर प्लस का वन हो जाएगा। ये टेन मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वन बाई टेन दोनों ही जगह पे। सेकंड क्वेश्चन है solve the problem given in example one. हमें एग्जाम्पल वन के अंदर जो भी प्रॉब्लम दे रखे हैं उनका सोल्यूशन हमें निकालना है। फर्स्ट पार्ट है John and Jeevanti had forty five marbles है, दोनों को मिलाकर दोनों के पास 45 मार्बल्स हैं। एक के पास अगर 10 है तो दूसरे के पास 35 हो जाएंगे, अगर एक के पास 20 है तो दूसरे के पास 25 हो जाएंगे। कहने का मतलब है दोनों का प्लस 45 के इक्वल होगा। फिर उसके बाद है both of them lost 5 marble, दोनों के ही 5 मार्बल्स लॉस हो चुके हैं। And the product of the number of marbles they now have is 124। अभी उनके पास जो मार्बल है ना उनका प्रोडक्ट 124 के इक्वल है। हमें बताना है कि स्टार्टिंग के अंदर दोनों के पास कितने मार्बल थे। हम मान लेते हैं कि स्टार्टिंग के अंदर जोन के पास एक्स मार्बल थे, तो जीवंती के पास कितने हो जाएंगे। हम यहाँ पे वाई नहीं मानेंगे, हम यहाँ पे मानेंगे 45 माइनस का एक्स, क्योंकि पिछला जो चैप्टर था ना उसमें हम एक एक्स मान रहे थे और एक वाई मान रहे थे। बच्चों को वही आदत है, तो मैं आपको यहाँ ये भी बता देती हूँ कि हम वाई की जगह पे 45 माइनस एक्स रख रहे हैं। किस तरह से, मान लीजिए मैं मान लेती हूँ कि जोन के पास एक्स मार्बल है तो जीवंती के पास हो जाएंगी वाई, और दोनों का सम उसने क्या रखा है 45। अब इस एक्स को अगर हम दूसरी तरफ ले जाएं तो ये माइनस का हो जाएगा, यानी y हमारे पास क्या है 45 माइनस एक्स, और y को हमने मान रखा है जीवंती के पास जितने मार्बल हैं वो। तो इस तरह से वैसे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से यही आ जाएगा कि जीवंती के पास मार्बल है 45 माइनस एक्स। अब वो आगे कह रहा है कि दोनों के ही 5 5 मार्बल्स लॉस्ट हो गए हैं। जब कोई चीज़ लॉस्ट होती है तो वो कमी हो तो होती है, तो हम दोनों के अंदर से 5 माइनस कर देंगे। एक्स माइनस फाइव ऐसे का ऐसा, जब हम 45 में से 5 को माइनस करेंगे ये आ जाएगा हमारे पास 40 माइनस एक्स, यानी अभी जोन के पास जो मार्बल है वो तो है एक्स माइनस फाइव और जीवंती के पास जो मार्बल है वो है 40 माइनस एक्स। फिर वो कह रहा है फिलहाल उनके पास जो मार्बल है ना उसकी मल्टीप्लाई 124 के इक्वल है, यानी x minus five multiply forty minus x is equal to one twenty four. अब हम x की मल्टीप्लाई 40 से करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 40x। हम x की मल्टीप्लाई माइनस एक्स से करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का एक्स स्क्वेयर। हम 5 की मल्टीप्लाई 40 से करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का 200, क्योंकि एक प्लस का है एक माइनस का है। हम 5 की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस का five x is equal to one twenty four. अब हम इस 124 को इस तरफ ले आएंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का माइनस का एक्स स्क्वेयर ऐसे का ऐसा, क्योंकि और माइनस का एक्स स्क्वेयर है नहीं। ये फोर्टी एक्स है और ये फाइव एक्स है, तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर्टी फाइव एक्स, क्योंकि दोनों प्लस के हैं। ये हमारे पास माइनस का है, ये भी माइनस का है, दोनों एक दूसरे के साथ ऐड हो जाएंगे, ये बन जाएगा माइनस थ्री ट्वेंटी फोर। अब हम कोशिश करते हैं कि एक्स स्क्वायर हमेशा प्लस का होता कि सॉल्यूशन में दिक्कत ना आए, तो हम इस पूरे में से ही माइनस को कॉमन ले लेंगे, सभी के निशान बदल जाएंगे। माइनस वन हमने बाहर कॉमन ले लिया, इस माइनस वन को हम दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो जीरो के दूसरी तरफ कोई फर्क पड़ता ही नहीं, सारा ही जीरो हो जाता है। इस तरह से हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी x square minus forty five x plus three twenty four. अब हम इस इक्वेशन के फैक्टर कर लेंगे। इतना बड़ा फैक्टर करने के लिए मैंने आपको जो तरीका बताया था ना, आप एक बार वो अपना कर देख लीजिएगा। अब पहले इस तरह से इसके टुकड़े कर लीजिए। अब इसमें से हमें ऐसा देखना है जिसके प्लस या माइनस हमारे पास माइनस फोर्टी फाइव आ जाए, तो अभी हम जोड़े बना बना कर देखेंगे। थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से कर देते हैं, फिर हम उस थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा हमारे पास आ जाएगा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, ये आ गया हमारे पास थर्टी सिक्स। जो बाकी बच गए ना थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो थर्टी सिक्स के अंदर हम नाइन को ऐड करेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास फोर्टी फाइव। और अब थर्टी सिक्स की नाइन से मल्टीप्लाई करके देखना, ये हमारे पास आएगा थ्री ट्वेंटी फोर। अब हमें ये माइनस का चाहिए तो हम दोनों ही माइनस के ले लेंगे, क्योंकि अगर दोनों प्लस के ले लिए तो यहाँ पे भी आंसर प्लस का ही आएगा। फिर इस तरह से माइनस फोर्टी फाइव को खोल कर लिख देंगे, तो पहले दो पार्ट्स के अंदर इसको डिवाइड कर लेंगे अलग अलग। अब एक्स इसमें भी है, एक्स इसमें भी हम बाहर कॉमन ले लेंगे, यहाँ बच जाएगा x minus thirty six, nine इसमें भी है, नाइन इसमें भी है, हम यहाँ पे कॉमन ले लेंगे माइनस का नाइन है। आप साइड में मैंने जो लिख रखा था ना उसको बचा कर रखिएगा, तो उसके अंदर से जब आप नाइन को यानी कि दो थ्री को कट कर देना, बाकी के जो बच गए उनकी मल्टीप्लाई कर देना, तो आपको बत-, पता चल जाएगा कि यहाँ पे लास्ट में जो बच गया वही कॉमन आ जाएगा। एक्स माइनस थर्टी सिक्स दोनों के अंदर है, बाहर आ जाएगा। यहाँ बच गया हमारे पास एक्स माइनस नाइन, जब हम दोनों को जीरो के इक्वल रखेंगे तो ये x is equal to thirty six और x is equal to nine आ जाएगा। एक के पास थर्टी सिक्स मार्बल थे शुरुआत में और दूसरे के पास नाइन थे। अगर एक पहले के पास नाइन होंगे तो दूसरे के पास थर्टी सिक्स हो जाएंगे।
सेकेंड पार्ट है, cottage industry produces certain number of toys in a day. The cost of production of each toy was found to be 55 minus the number of toys produced in a day. One a particular day, the total cost of production was 750. We would like to find out the number of toys produced on that day.
अब इस क्वेश्चन को करवाने से पहले मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ, उससे ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। अगर मैं कहूँ कि एक खिलौने के ट्वेंटी रुपीज़ लगते हैं और हम रोज़ाना हंड्रेड खिलौने बना रहे हैं,
तो हमें टोटल शाम तक कितने रुपए का खर्चा हो जाएगा। हम 100 की मल्टीप्लाई 20 से कर देंगे तो वो 2000 हमारा खर्चा आ जाएगा। अब वही सेम यहाँ पे है, एक तो हमारे पास है cost of production of each toy और दूसरा हमारे पास है number of toy produced in a day, यानी एक दिन में कितने खिलौने बनेंगे और एक खिलौने को बनाने में कितना खर्चा आएगा, ये दोनों बातें हैं। अगर हम number of toys produced in a day को एक्स मान लेते हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमारे पास आ जाएगा 55 minus the number of toys produced in a day, यानी अगर हम 55 में से माइनस कर दें एक्स को तो वो हमारे पास आ जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब इसने आगे क्या रखा है, the total cost of production was 750, यानी एक दिन में जो टोटल खर्चा आता है ना खिलौने बनाने का वो 750 रुपये है। अब हम पहले बात कर चुके हैं कि अगर हम एक खिलौने के ऊपर जो कॉस्ट आती है उसकी मल्टीप्लाई हम टोटल दिन में कितने खिलौने बनाते हैं उससे कर दे तो हमारे पास टोटल खर्चा आ जाएगा। अब हमने number of toys produced in a day इसको तो मान लिया एक्स, यानी एक दिन में हम एक्स खिलौने बनाते हैं, और इस क्वेश्चन में जो कंडीशन दे रखी है यानी कि 55 माइनस, इसके बेस पे हम निकाल लेंगे cost of production of each toy, यानी एक खिलौने के ऊपर खर्चा आता है 55 माइनस का एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा 750, क्योंकि दोनों की मल्टीप्लाई टोटल खर्चे के इक्वल होती है। हम एक्स की मल्टीप्लाई 55 से कर देंगे, ये आ जाएगा 55x, एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से कर देंगे minus x square is equal to 75। हम इसको दूसरी तरफ लेकर जाएंगे, दूसरी तरफ ये माइनस का है जाकर प्लस का हो जाएगा, इस तरफ ये प्लस का 55x है, दूसरी तरफ जाकर ये माइनस का हो जाएगा, और इस तरफ 750 प्लस का है ही, तो ये हमारी इक्वेशन आ गई। अब हम इस इक्वेशन को सोल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल देंगे।
अब हम इस इक्वेशन को आगे सोल्व करेंगे तो हमें 750 के ऐसे टुकड़े करने पड़ेंगे जिनका प्लस या माइनस माइनस फिफ्टी फाइव हो। उसके लिए मैंने आपको बिल्कुल एक आसान सा तरीका बता रखा, आप इस तरह से इसको डिवाइड कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो सबसे पहले छोटा नंबर जैसे 2 3 5 ऐसे ले सकते हो, आप बड़ा भी ले सकते हो, लेकिन होना चाहिए प्राइम नंबर। हम 5 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 150, फिर हम 5 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 30, फिर 5 से डिवाइड करेंगे 6 आ जाएगा, 2 और 3। अब इससे हम ऐसे टुकड़े देख लेंगे जिनका प्लस या माइनस माइनस फिफ्टी फाइव हो। अगर हम 5 की मल्टीप्लाई 5 से कर दें तो 25, 5 टू ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी, तो 30 आ गया। 25 और 30 ये दो ऐसे टुकड़े हो गए जिनका प्लस या माइनस 55 आ जाएगा। अब प्लस माइनस भी देख लेते हैं, हमें चाहिए माइनस का 55, तो हमें दोनों ही माइनस के लेने पड़ेंगे ताकि ऐड होकर माइनस का निशान आ जाए। अगर हम दोनों प्लस के ले लेंगे ना तो यहाँ पे प्लस का 55 आ जाएगा, अगर एक प्लस का एक माइनस का ले लेंगे तो 30 में से 25 माइनस हो जाएगा। अब हम इसको दो अलग अलग पार्ट्स के अंदर डिवाइड करके कॉमन ले लेंगे। ये जो पूरा हिस्सा है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक्स कॉमन है तो एक्स बार कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा एक एक्स, यहाँ पे बच जाएगा 25। अब अगर हम इन दोनों में से कॉमन ले तो ये तो हमारे पास थर्टी एक्स है, इसकी अगर हम फैक्टर करें तो ये आ जाएगा थर्टी मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, तो 30 बाहर कॉमन आ सकता है। फिर उसके बाद हम प्लस माइनस देखें, जो यहाँ पे होता है बिल्कुल वही सेम हमें यहाँ बनाना होता है। यहाँ पे अगर माइनस ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ भी माइनस ट्वेंटी फाइव बनेगा। अब माइनस ट्वेंटी फाइव तो सेवन फिफ्टी में से आया है तो ये प्लस का है, ये माइनस का कब बनेगा, जब हम बाहर माइनस कॉमन ले लेंगे। जैसे ही हम माइनस बाहर कॉमन लेते हैं अंदर वालों के निशान बदल जाते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव। हम इन दोनों अलग अलग पार्ट्स के अंदर से अगर x minus twenty five common ले लेते हैं तो ये एक्स यहाँ पे आ जाएगा और ये माइनस का 30 यहाँ पे आ जाएगा।
इस तरह से ये हमारे दो फैक्टर आ गए। हम दोनों को ज़ीरो के इक्वल रख देंगे। ये 25 दूसरी तरफ जाकर प्लस का हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 25 और ये हमारे पास हो जाएगा x is equal to thirty. जब हम इस माइनस थर्टी को दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा। इस तरह से हमारे दो आंसर आएंगे। हमने number of toys produced on that day, यानी एक दिन में जितने खिलौने बनते हैं ना उसको हमने एक्स माना था, तो यहाँ पे हमारे पास एक्स की वैल्यू ये हो जाएगी। अब हम कॉस्ट यानी कि लागत भी निकाल सकते हैं। कॉस्ट को हमने एक्स प्लस फिफ्टी फाइव माना था, तो यहाँ पे एक्स अगर ट्वेंटी फाइव है तो हम इसमें फिफ्टी फाइव को ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा हमारे पास एटी। अगर एक्स की वैल्यू हम थर्टी लेते हैं तो ये एटी फाइव आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है find two number whose sum is twenty seven and product is one eighty two. अब हमारे पास कोई दो नंबर है, एक नंबर को एक्स मान लेते हैं तो दूसरा नंबर हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स है। अब ये कहाँ से आया उसके लिए मैं आपको वाई वाला मेथड अपना के बता देती हूँ। मान लीजिए हमारे पास दो नंबर थे, एक एक्स था और एक वाई था, उन दोनों का सम इसने क्वेश्चन में कह रखा है ट्वेंटी सेवन है, तो हम इसको लिख सकते हैं x plus y is equal to twenty seven. तो अब जो दूसरा नंबर है ना वो हमने वाई मान रखा है, ये एक्स इस तरफ प्लस का है दूसरी तरफ जाकर माइनस में हो जाएगा, यानी कि y की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स। तो इस तरह से हम डायरेक्ट ही कह सकते हैं कि अगर हमारे पास एक नंबर x है तो दूसरा नंबर ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स हो जाएगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल से बताऊं, अगर मेरे पास कोई दो नंबर ऐसे हैं जिनका सम टेन है तो सीधी सी बात है एक नंबर अगर थ्री है तो दूसरा सेवन हो जाएगा, अगर एक फाइव है तो दूसरा फाइव हो जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे ही सेम यहाँ पे है, अगर एक एक्स हो तो दूसरा ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स। अब वो आगे कह रहा है कि प्रोडक्ट इज वन एटी टू, यानी इन दोनों का प्रोडक्ट वन एटी टू के इक्वल है, तो हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करके उसको वन एटी टू के इक्वल रख देंगे। ट्वेंटी सेवन की मल्टीप्लाई एक्स से की, ये आ गया हमारे पास twenty seven x minus x की मल्टीप्लाई एक्स से की तो ये आ गया x square is equal to one eighty two. हम इन दोनों को दूसरी तरफ ले जाएंगे, ये माइनस का एक्स स्क्वायर था दूसरी तरफ जाकर प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस का ट्वेंटी सेवन एक्स था दूसरी तरफ जाकर माइनस का ट्वेंटी सेवन एक्स हो जाएगा। अब ये वन एट्टी टू तो दूसरी तरफ नहीं गया है ना, तो ये प्लस का प्लस ही रहेगा। इस तरह से ये हमारी इक्वेशन आ जाएगी। अब हम इस इक्वेशन को आगे सोल्व करने के लिए वन एट्टी टू यानी एक सौ बयासी के एक से टुकड़े करेंगे जिनका प्लस या माइनस सत्ताईस आ जाए। तो आप इसको पहले इस तरह से डिवाइड कर लीजिए। अब यहाँ पे तो बने बनाए हैं, लेकिन जब आप खुद करोगे तो आपको दिक्कत होगी। आप वन एटी टू को डिवाइड कर लीजिए, पहले आप इसको टू से डिवाइड कीजिए, ये आ जाएगा हमारे पास नाइन्टी वन। जब आप नाइन्टी वन को और आगे डिवाइड करोगे तो ये ना तो टू से डिवाइड होगा, ना थ्री से होगा, ना फोर से, ना फाइव से, ये डायरेक्ट हमारे पास डिवाइड हो जाएगा सेवन के साथ। तो ये डिवाइड होने के बाद आ जाएगा थर्टीन। अब थर्टीन एक प्राइम नंबर है, ये आगे किसी और से डिवाइड नहीं होगा, बस इतने ही फैक्टर बनेंगे। अब हम इसी से प्लस या माइनस करके देख लेते हैं। सेवन के टू से मल्टीप्लाई की तो फोर्टीन आ गया, फोर्टीन में थर्टीन को ऐड किया तो ट्वेंटी सेवन आ गया। अब हमारे पास ऑप्शन है कि हम या तो दोनों ही प्लस के ले लें या दोनों माइनस के ले लें, या एक प्लस का एक माइनस का ले। अगर हम एक प्लस का और एक माइनस का लेते हैं तो फोर्टीन में से थर्टीन को माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा।
निशान बड़ा जो भी होगा उसी का आ जाएगा। अगर हम दोनों प्लस के लेते हैं ना तो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। अब हमें चाहिए है माइनस का ट्वेंटी सेवन, तो हमें दोनों ही माइनस के लेने पड़ेंगे और माइनस फोर्टीन की मल्टीप्लाई माइनस थर्टीन से होगी तो वो हमारे पास प्लस का वन एटी टू आएगा। ये भी सही है और ये भी सही है। तो हम माइनस ट्वेंटी सेवन एक्स को माइनस फोर्टीन एक्स और माइनस थर्टीन एक्स इस तरह से खोलकर लिख देंगे। अब इन दोनों में से हम कॉमन ले लेंगे बाहर एक्स, क्योंकि और कुछ कॉमन आ ही नहीं रहा है। बाहर हमने एक्स को कॉमन ले लिया तो अंदर बच जाएगा एक्स माइनस फोर्टीन। यहाँ पे इन दोनों में से वन एटी टू हमें पता है फोर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन के इक्वल है। अगर हम बाहर थर्टीन ले लेंगे, क्योंकि थर्टीन यहाँ पे भी है और इसके अंदर भी है, तो अंदर बच जाएगा एक्स माइनस फोर्टीन। निशान भी आपको देखना पड़ेगा, यहाँ अगर एक्स माइनस फोर्टीन है तो यहाँ पे भी आपको एक्स माइनस फोर्टीन बनाना पड़ेगा। अब एक्स माइनस फोर्टीन इसमें भी है, एक्स माइनस फोर्टीन इसमें भी है, हम बाहर कॉमन ले लेंगे। यहाँ बच जाएगा हमारे पास एक्स माइनस का निशान है तो माइनस और थर्टीन का थर्टीन, एक्स माइनस थर्टीन और एक्स माइनस फोर्टीन, ये दो हमारे फैक्टर आ गए। हम एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, एक बार इसको जीरो के इक्वल रखेंगे। ये माइनस का फोर्टीन दूसरी तरफ जाकर प्लस का हो जाएगा, हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टीन। ये माइनस का थर्टीन दूसरी तरफ जाकर प्लस का होगा तो एक्स की वैल्यू थर्टीन, यानी एक नंबर अगर थर्टीन है ना तो दूसरा फोर्टीन हो जाएगा, अगर एक नंबर फोर्टीन है तो दूसरा थर्टीन हो जाएगा। आप चेक करके भी देख सकते हो कि दोनों का सम यानी कि जोड़ ट्वेंटी सेवन यानी सत्ताईस आ रहा है और दोनों की मल्टीप्लाई यानी गुणनफल एक सौ बयासी वन एटी टू के इक्वल आ रही है। फोर्थ क्वेश्चन है find two consecutive positive integer the sum of whose square is three sixty five. अब कंजेक्टिव नंबर क्या होते हैं, जो एक दूसरे के बाद आते हैं लगातार, क्रम से जिसको हम हिंदी में कहते हैं। अगर एक ट्वेंटी है तो दूसरा ट्वेंटी वन हो जाएगा, अगर एक सिक्सटी है तो दूसरा सिक्सटी वन हो जाएगा, एक नाइन्टी एट है तो दूसरा नाइन्टी नाइन हो जाएगा। अब ये आ कैसे रहे हैं, ट्वेंटी का अगर हमें कंजेक्टिव निकालना है तो इसके अंदर हम वन को ऐड करेंगे, यानी कि इससे अगला नंबर, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन के अंदर कह रखा है। हमें ये तो नहीं पता ना कि वो नंबर है क्या, तो जो हमें नहीं पता होता निकालना होता है उसको हम एक्स वाई मान लेते हैं। अगर हमारे पास एक नंबर एक्स है तो दूसरा नंबर उससे अगला यानी कि एक्स प्लस वन हो जाएगा। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कह रखा है कि सम ऑफ हुज स्क्वायर यानी कि दोनों के स्क्वायर का अगर हम सम कर दें तो वो हमारे पास थ्री सिक्सटी फाइव आएगा। हम इसका भी स्क्वायर कर देंगे, इसका भी स्क्वायर कर देंगे और उसको आपस में ऐड कर देंगे तो वो थ्री सिक्सटी फाइव के इक्वल है। अब ये तो एक्स स्क्वायर ऐसे का ऐसा आ जाएगा, इसको हम लिख देंगे एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ये हमारी एक आइडेंटिटी होती है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये हम खोल देंगे। एक्स स्क्वायर यानी कि A square plus B square यानी वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा, प्लस में टू ए बी यानी टू मल्टीप्लाई ए की जगह पे हमारे पास है एक्स ऐसे का ऐसा, बी की जगह पे हमारे पास वन ऐसे का ऐसा, तो यहाँ हम लिख सकते हैं two x is equal to three sixty five. अब एक्स स्क्वायर के अंदर जब एक्स स्क्वायर ऐड होगा तो ये हो जाएगा हमारे पास टू एक्स स्क्वायर प्लस ये टू एक्स ऐसे का ऐसा, क्योंकि और कहीं पे तो एक्स है ही नहीं, ये प्लस का वन ऐसे का ऐसा is equal to three sixty five, ये वन दूसरी तरफ जाकर माइनस का हो जाएगा। इक्वेशन बन जाएगी two x square plus two x. जब हम थ्री सिक्सटी फाइव में से वन को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री सिक्सटी फोर। अब हम टू इसमें से भी कॉमन ले सकते हैं, इसमें से भी कॉमन ले सकते हैं। अगर हम यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे तो ये बच जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर, यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास x is equal to three sixty four.
जो कॉमन हमने टू लिया है वो टू इस तरफ मल्टीप्लाई में, दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा। जब हम इसको इस तरह से डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा हमारे पास 182। इस तरह से इक्वेशन बन गई x square plus x is equal to 182। अब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए 182 के ऐसे फैक्टर करेंगे जिनका प्लस या माइनस वन आ जाए। तो 182 के फैक्टर हमने पिछले क्वेश्चन में करे थे, 14 और 13 हो जाएंगे। अब हमें 1 की ज़रूरत है और प्लस के 1 की ज़रूरत है, तो हम बड़ा प्लस का ले लेंगे और छोटा माइनस का ले लेंगे। बड़ा प्लस का हमने फोर्टीन एक्स ले लिया, छोटा माइनस का हमने थर्टीन एक्स ले लिया। तो एक्स को हमने इस तरह से खोल कर लिख दिया है, तो ये अब भी एक्स है, लेकिन हमने इसकी थोड़ी सी फॉर्म चेंज कर दी, लिखने का इसका तरीका बदल दिया। अब यहाँ पे हमारे पास एक्स कॉमन है, इसमें भी इसमें भी, हम एक्स को बाहर ले लेंगे। यहाँ पे बच जाएगा एक एक्स और यहाँ पे बच जाएगा फोर्टीन। यहाँ ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, हम बाहर माइनस ले लेते हैं क्योंकि हमें अंदर दोनों ही प्लस के चाहिए। बाहर जब हम माइनस का ले लेंगे तो अंदर वालों के दोनों के निशान बदल जाएंगे। अब इसमें भी एक्स प्लस फोर्टीन है, इसमें भी एक्स प्लस फोर्टीन है, हम इसको बाहर ले लेंगे। यहाँ पे एक्स आ जाएगा और यहाँ पे माइनस का थर्टीन आ जाएगा। ये हमारे दो फैक्टर हो गए। अब जब हम इन दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे दो आंसर आएंगे, एक तो x is equal to thirteen और दूसरा x is equal to minus fourteen. अब क्वेश्चन में पहले ही कह रखा है कंजक्टिव पॉजिटिव इंटीजर, यानी हमारा जो आंसर है वो पॉजिटिव ही होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए। तो माइनस फोर्टीन तो वैसे कैंसिल हो गया, प्लस थर्टीन हमारा आंसर हो जाएगा। अगर एक नंबर थर्टीन है तो इससे अगला क्या हो जाएगा, फोर्टीन। ये दो नंबर हमारे पास है। आप चाहो तो आप वेरीफाई भी कर सकते हो। थर्टीन का स्क्वायर यानी कि तेरह का वर्ग हमारे पास एक सौ उनहत्तर होता है, फोर्टीन का स्क्वायर यानी चौदह का वर्ग हमारे पास एक सौ छियानवे, वन नाइन्टी सिक्स होता है। इन दोनों को अगर आप जोड़ोगे ना तो ये थ्री सिक्सटी फाइव यानी तीन सौ पैंसठ ही आएगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, the altitude of right triangle is seven centimetre less than its base. If the hypotenuse is thirteen centimetre, find the other two side. X minus twelve यहाँ पे भी, एक्स माइनस ट्वेल्व यहाँ पे भी एक्स माइनस ट्वेल्व कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक्स और यहाँ पे आ जाएगा प्लस का फाइव। अब हमारे पास ये दो फैक्टर हो गए, हम इन दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रख देते हैं। ये आ जाएगा x is equal to minus का फाइव और ये आ जाएगा x is equal to twelve. Fifth question है, the altitude of right triangle is seven centimetre less than its base. If the hypotenuse is thirteen centimetre, find the other two side. अब इसके लिए मैं पाइथागोरस थ्योरम का पता होना चाहिए, तो पहले मैं आपको पाइथागोरस थ्योरम के बारे में बता देती हूँ, उसके बाद हम ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पाइथागोरस थ्योरम सिर्फ और सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर अप्लाई होती है। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब एक ऐसा ट्रायंगल जिसके अंदर एक एंगल 90 डिग्री का है। जो एंगल 90 डिग्री का है उसके सामने जो साइड होती है उसको हम हाइपोटेनस कहते हैं, जो नीचे वाली साइड होती है उसको बेस कहते हैं, और जो ये हमारी हाइट है इसको हम हाइट भी कह सकते हैं, परपेंडिकुलर भी कह सकते हैं, एल्टीट्यूड भी कह सकते हैं। आपको तीनों में से कोई भी एक नाम लिखा हुआ मिल जाएगा। पाइथागोरस एक रिलेशन होता है राइट एंगल ट्रायंगल की सभी साइड के बीच में। अगर हम जो हमारी ये बड़ी साइड है इसका स्क्वायर कर दें, यानी कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल टू, तो वो बेस का स्क्वायर और हाइट के स्क्वायर को ऐड करने से जो आंसर आएगा उसके इक्वल होगा। यानी हम बेस का भी स्क्वायर कर देते हैं और हम हाइट का भी स्क्वायर कर देते हैं। तो यहाँ पे एच सेम हो जाएगा, मैं हाइट की जगह पे लिख रही हूँ परपेंडिकुलर। आगे मैं आपको एग्जांपल से भी समझा दूंगी, फिलहाल आप इतना ही समझ लीजिए। आप इसको पूरा लिख सकते हैं, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। आपको परपेंडिकुलर की जगह एल्टीट्यूड भी लिखा हुआ मिलेगा, कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास बेस है फोर सेंटीमीटर
हाइट है 3 सेंटीमीटर और ये एंगल 90 डिग्री का है। ये कंडीशन कंपलसरी है, ये एंगल 90 डिग्री का ही होना चाहिए, अदरवाइज पाइथागोरस अप्लाई नहीं होगी। हाइपोटेनस मान लीजिए दे रखा है 5 सेंटीमीटर, तो जब हम 3 का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 9, प्लस हम 4 का स्क्वायर करेंगे ये आ जाएगा 16 इज इक्वल टू, जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो 25 है, 9 में 16 को ऐड किया 25 आ गया। L H S is equal to R H S. यहाँ पे पाइथागोरस अप्लाई होती है बिल्कुल ऐसे ही। अगर हमें दो साइड दे रखी है, एक साइड निकालनी है तो हम आसानी से बता सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें क्या रखा है, हाइट है 5 सेंटीमीटर, उसका जो बेस है वो हमें निकालना है, तो ये इसको हम एक्स मान लेते हैं। हाइपोटेनस में गिवन है 13 सेंटीमीटर। अब हम पाइथागोरस अप्लाई करेंगे और इस एक्स की वैल्यू निकाल देंगे। सबसे पहले हम हाइपोटेनस का स्क्वायर करेंगे, यानी 13 का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, इन दोनों के स्क्वायर के सम के इक्वल। तो x का स्क्वायर ऐसे कैसा हो जाएगा, प्लस में 5 का स्क्वायर आ जाएगा 25। ये 25 इस तरफ आकर माइनस का हो जाएगा। पहले हम 13 का स्क्वायर कर लेते हैं। 13 का स्क्वायर होता है 169। 169 में से जब हम 25 को इस तरफ लेकर आएंगे पहले, फिर माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास 144। अब आप 144 का देख लीजिएगा कि ये किसका स्क्वायर है। अगर आपको नहीं पता कि स्क्वायर कैसे देखते हैं तो वो भी मैं आपको अलग से वीडियो में समझा दूंगी, आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। 144 स्क्वायर होता है 12 का, तो इस तरह से हमारे पास बेस की वैल्यू आ गई 12।
अब वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कह रहा है altitude of right triangle is 7 centimetre less than its base. हमारे पास जो ट्रायंगल है ना, उसके अंदर जो उसकी हाइट है एल्टीट्यूड, वो बेस से 7 सेंटीमीटर कम है। तो अगर हम इसके बेस को एक्स मान लें तो इसकी जो हाइट है वो हो जाएगी एक्स माइनस सेवन। हाइपोटेनस 13 सेंटीमीटर इसने दे रखा है। अब हम पाइथागोरस में देख चुके हैं कि अगर हम बेस के स्क्वायर के अंदर हाइट का स्क्वायर ऐड कर देते हैं तो वो हाइपोटेनस के स्क्वायर के इक्वल आ जाता है, यानी एक्स का स्क्वायर हो जाएगा बेस का स्क्वायर। ये हमारे पास हाइट है तो ये आ जाएगा एक्स माइनस सेवन का स्क्वायर इक्वल टू 13 का स्क्वायर यानी 169। जब आप 13 में 13 को मल्टीप्लाई करोगे तो 169 आ जाएगा। अब ये एक्स स्क्वायर ऐसे कैसा आ जाएगा, ये हमारी आइडेंटिटी होती है एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर, ये A square plus B square minus two A B के इक्वल होती है। ए की जगह पे हम एक्स रख लेंगे, बी की जगह पे सेवन रख लेंगे, यानी कि ए का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी का स्क्वायर यानी सेवन का स्क्वायर 49 हो जाएगा minus two A B, two multiply A यानी कि एक्स और बी यानी कि सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो आगे आ जाएगा माइनस का fourteen x is equal to one sixty nine. हम एक्स स्क्वायर के अंदर एक्स स्क्वायर को ऐड करेंगे, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ये माइनस का फोर्टीन एक्स ऐसे का ऐसा, ये वन सिक्सटी नाइन इस तरफ आकर माइनस का हो जाएगा, एक प्लस का है और एक माइनस का है। हम वन सिक्सटी नाइन में से फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का one twenty is equal to zero. हम सभी के अंदर से टू कॉमन ले लेंगे, जब सभी में टू कॉमन आ जाएगा ना बाहर, तो यहाँ बचेगा हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स और माइनस का सिक्सटी, ये टू दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा, सारा ही जीरो बन जाएगा। अब हम इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे। हमें सिक्सटी के ऐसे टुकड़े करने हैं जिनका प्लस या माइनस माइनस का सेवन आ जाए।
अगर हम 12 की मल्टीप्लाई 5 से करेंगे तो वो 60 आ जाएगा। अगर हम 12 में से 5 को माइनस करेंगे तो वो 7 आ जाएगा। हम बड़ा माइनस का लेंगे तभी तो यहाँ पे माइनस का आएगा, तो हम 12 को माइनस का ले लेते हैं और 5 को प्लस का ले लेते हैं। हम माइनस सेवन की जगह पे लिख देंगे माइनस ट्वेल्व एक्स प्लस का फाइव एक्स। इन दोनों में से हम एक्स को बाहर कॉमन ले लेंगे, अंदर बच जाएगा एक्स माइनस ट्वेल्व। इन दोनों में से हम फाइव को बाहर ले लेंगे, अंदर बच जाएगा x minus twelve. X minus twelve यहाँ पे भी एक्स माइनस ट्वेल्व, यहाँ पे भी एक्स माइनस ट्वेल्व कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक्स और यहाँ पे आ जाएगा प्लस का फाइव। अब हमारे पास ये दो फैक्टर हो गए, हम इन दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रख देते हैं। ये आ जाएगा x is equal to minus का फाइव और ये आ जाएगा x is equal to twelve. हमारे पास एक्स की दो वैल्यू आ चुकी हैं, प्लस का ट्वेल्व और माइनस का फाइव। हमें पता है कि लेंथ कभी भी माइनस के अंदर नहीं हो सकती। अगर हम कह रहे हैं कि कोई हमारे पास एक लंबी रस्सी है तो उसकी लेंथ माइनस में होगी ही नहीं, ये सिचुएशन ही इम्पॉसिबल है, तो हम कभी भी लेंथ वगैरह के अंदर माइनस का नहीं लेते, ये कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास ऑप्शन बच गया ट्वेल्व। तो अब इसको हमने बेस जो हमारा था ना उसको हमने ट्वेल्व माना था और ये इससे सेवन कम है, तो ट्वेल्व में से हम सेवन को माइनस कर देंगे, ये आ जाएगा फाइव। हाइपोटेन्यूज हमारा थर्टीन गिवन ही है, आप चाहो तो आप इनको चेक भी कर सकते हो। आप थर्टीन का स्क्वायर कीजिए, ये आएगा हमारे पास वन सिक्सटी नाइन। आप इन दोनों का स्क्वायर कीजिए, फाइव का स्क्वायर किया ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का स्क्वायर किया वन फोर्टी फोर। इन दोनों को जब ऐड करोगे तो वन सिक्सटी नाइन के इक्वल ही आएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन है, cottage industry produce certain number of poetry articles in a day. It was observed on a particular day that the cost of the production of each article in rupees was 3 more than twice the number of article produced on that day. If the cost of the production on that day is rupee 90, find the number of article produced and cost of each article. अब इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपको जो सेकंड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है उसको देखना पड़ेगा। पहले मैं आपको इसी क्वेश्चन में सेम सारी बातें दोबारा से एक्सप्लेन नहीं करूंगी, आप सेकंड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट देख लीजिए जो कि एक एग्जाम्पल है। उस क्वेश्चन के अंदर मैंने बिल्कुल अच्छे से करवा रखा है, यहाँ मैं आपको डायरेक्ट बताती हूँ। हमारे पास दो चीज़ें, एक तो कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन यानी जो भी हम सामान बना रहे हैं उसकी कितनी कॉस्ट लगती है, और दूसरा कि एक दिन में हम कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं, हम कितना सामान बना रहे हैं डेली। तो ये कह रहा है कि cost of production of each article was three more than twice the number of article. तो नंबर ऑफ आर्टिकल का थ्री मोर देन ट्वाइस है ना, तो यहाँ पे हम नंबर ऑफ आर्टिकल को मान लेते हैं एक्स। आप साथ के साथ लिखते रहना कि number of article is equal to x. फिर उसके बाद है cost of production of each article, यानी डेली खर्चा कितना आता है उस एक आर्टिकल को बनाने के लिए। ये कह रखा है थ्री मोर देन ट्वाइस, यानी पहले तो हम ट्वाइस करेंगे इसका, एक्स का ट्वाइस, ये हो जाएगा हमारे पास टू एक्स। जब हम किसी का ट्वाइस थ्राइस करते हैं तो उसके उससे मल्टीप्लाई करते हैं, हिंदी में इसको दो गुना तीन गुना कहते हैं। अभी ये आगे भी है थ्री मोर देन, यानी थ्री ज़्यादा है, ट्वाइस से भी थ्री ज़्यादा है, तो जब मोर देन कुछ भी होता है तो हम ऐड कर देते हैं, ये बन जाएगा हमारे पास टू एक्स प्लस में थ्री, यानी कि एक दिन में आर्टिकल बनते हैं वो एक्स मान लिया, और एक आर्टिकल के ऊपर जो कॉस्ट आती है, जो खर्चा आता है वो हो गया हमारे पास टू एक्स प्लस में थ्री। ये क्वेश्चन में गिवन था, हमने इसकी बेस पे इसकी इक्वेशन बनाई है। अब हमें ये पता है कि टोटल जो खर्चा होता है एक दिन का वो दोनों की मल्टीप्लाई होता है, यानी हम एक दिन में कितने आर्टिकल बना रहे हैं और एक आर्टिकल के ऊपर कितना खर्चा हो रहा है
उन दोनों की मल्टीप्लाई ही हमारे पास एक दिन का टोटल खर्चा होती है। हम इसको 90 के इक्वल रख देंगे। एक्स की मल्टीप्लाई टू एक्स से की तो ये बन गया टू एक्स स्क्वायर, एक्स की मल्टीप्लाई थ्री से की तो ये बन गया हमारे पास three x is equal to ninety. ये नाइन्टी इस तरफ आकर माइनस का हो जाएगा तो यहाँ पे हम इसको माइनस कर देंगे। Two x square plus three x minus ninety is equal to zero, ये हमारी इक्वेशन हो गई। अब हम इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे। हम टू की मल्टीप्लाई पहले नाइन्टी के साथ करेंगे। यहाँ पे अब तक हमने जितने क्वेश्चन किए थे ना तो एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई वन से हुई थी, इसलिए हम डायरेक्ट इसके फैक्टर कर देते थे। हमें पहले ए की मल्टीप्लाई सी से करनी होती है। यहाँ पे ए की जगह पे है टू और सी की जगह पे है नाइन्टी। टू की मल्टीप्लाई हमने नाइन्टी से की तो ये आ गया माइनस का वन एटी। अब माइनस वन एटी के हमें ऐसे फैक्टर करने जिनका प्लस या माइनस थ्री आ जाए। अब इसके लिए बिल्कुल वही सेम काम हमें करना है। हम इस तरह से फैक्टर बना लेंगे। आप वन एटी के टुकड़े कर लीजिए जितने आप कर सकते हो। हम इसको टू से डिवाइड करेंगे नाइन्टी आ जाएगा। हम इसको फिर से टू डिवाइड करेंगे फोर्टी फाइव आ जाएगा। हम इसको अभी टू से डिवाइड होगा नहीं तो आगे थ्री से डिवाइड करेंगे, यहाँ पे फिफ्टीन आ गया, फिर थ्री से डिवाइड यहाँ पे फाइव आ गया। अब कोई ऐसे दो जोड़े बना लीजिए जिनका प्लस या माइनस थ्री के इक्वल आ जाए, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। बना बना के देख लीजिएगा, ज़रूरी नहीं है कि शुरुआत में ही आ जाए, लेकिन जब कुछ क्वेश्चन कर लोगे तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो फिफ्टीन और ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करेंगे वो तो वन एटी के इक्वल आएगी, एक सौ अस्सी के बराबर। और फिफ्टीन में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो वो हमारे पास आएगा थ्री, प्लस का थ्री एक्स है तो हमें बड़ा प्लस का चाहिए। हम फिफ्टीन को प्लस का ले लेते हैं और ट्वेल्व को माइनस का ले लेते हैं। इन दोनों में से कॉमन देखिए, two multiply x multiply x और फिफ्टीन को हम लिख सकते हैं फिफ्टीन मल्टीप्लाई एक्स, या फिर और छोटा बनाना चाहो तो थ्री मल्टीप्लाई फाइव कर दीजिए। अब और कुछ कॉमन नहीं आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक्स दोनों के अंदर है तो एक्स कॉमन आ जाएगा। एक्स को बाहर कॉमन ले लिया, अंदर बच गया टू एक्स और यहाँ पे बच गया फिफ्टीन का फिफ्टीन। अब हम इन दोनों में से जब कॉमन लेंगे तो आप ट्वेल्व के फैक्टर कर लीजिए, two multiply two multiply three multiply में एक्स है। जब हम नाइन्टी के फैक्टर करेंगे तो वो इस तरीके से आ जाएंगे। अब हम कॉमन लेकर देखते हैं तो टू दोनों के अंदर है, थ्री भी दोनों के अंदर है, टू भी बाहर ले लिया, थ्री भी बाहर ले लिया, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, तो इस तरह से हम सिक्स कॉमन ले सकते हैं। जब हम यहाँ से सिक्स कॉमन ले लेंगे तो इस जगह पे तो बच जाएगा टू एक्स, वो टू एक्स हमने यहाँ पे रख दिया। और नाइन्टी में से जब हमने टू भी बाहर ले लिया, थ्री भी बाहर ले लिया, तो अंदर बच गया थ्री मल्टीप्लाई फाइव यानी कि फिफ्टीन। फिर देखते हैं माइनस प्लस, हमें यहाँ दोनों प्लस के चाहिए हैं तो हम यहाँ पे माइनस बाहर ले लेंगे ताकि अंदर दोनों प्लस के हो जाएं। टू एक्स प्लस फिफ्टीन यहाँ पे भी है, टू एक्स प्लस फिफ्टीन यहाँ पे है, इनके साथ यहाँ पे था एक्स, ये एक्स यहाँ आ जाएगा, माइनस का निशान है तो माइनस और माइनस का सिक्स ऐसे का ऐसा। अब हम इन दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रखेंगे, ये तो हमारे पास हो जाएगा x is equal to six. जब हम इसको जीरो के इक्वल रखेंगे ना तो two x plus fifteen is equal to zero, ये दूसरी तरफ जाकर माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा, ये टू मल्टीप्लाई में है दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा माइनस फिफ्टीन बाई टू। अब हमने एक्स को माना था कि नंबर ऑफ आर्टिकल यानी हम एक दिन में कितने खिलौने वगैरह बनाते हैं, तो वो नंबर माइनस में तो हो नहीं सकता। अब मैं ये कहूँ कि मैं एक दिन में माइनस दस खिलौने बनाती हूँ तो वो तो पॉसिबल ही नहीं है। हाँ, ये कह सकते हैं कि हम पाँच खिलौने बनाते हैं, दस बीस कितने बनाते हैं, लेकिन माइनस में नहीं होगा। तो ये सिचुएशन तो हमारी कैंसिल हो गई, हमारे पास एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा सिक्स।
अब ये कह रहा है कॉस्ट यानी कि लागत कितनी है, वो हमारी है टू एक्स प्लस में थ्री, हम एक्स की जगह पे रखेंगे सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व में थ्री को ऐड किया फिफ्टीन। तो एक जो आर्टिकल यानी खिलौना है उसके ऊपर लागत यानी कि कॉस्ट तो है फिफ्टीन और हम डेली खिलौने कितने बनाते हैं six. Thank you very much.